Friends, welcome to my channel JOBS TUBER. Friends, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ how to start RRB NTPC 2020 exam. जो RRB NTPC का एग्ज़ाम अभी कुछ दिनों में शुरू होने वाला है, दिसंबर 15 से। हालांकि इसकी पुख्ती जानकारी नहीं, बट कई हद तक ये इन्फॉर्मेशन क्लियर है कि दिसंबर 15 से शुरू होने वाला है। सो, इस एग्ज़ाम के रिलेटेड मैं आपको कुछ important tips एग्ज़ाम हॉल में जो हमें हर हाल में फॉलो करना चाहिए ये टिप्स, उस टिप्स को मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सो RRB NTPC 2020 exam में ज़्यादा मार्क्स लाने के लिए ऐसा एग्ज़ाम स्टार्ट करना चाहिए। फ्रेंड्स, एग्ज़ाम में कामयाब होना ना होना सिर्फ पढ़ने पर या अपने नॉलेज गेन करने पर नहीं होता, साथ ही साथ एग्ज़ाम हॉल में अपना परफॉर्मेंस किस तरह रहता, अपन एग्ज़ाम किस तरह स्टार्ट करते और कितने टाइम में हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाते हैं, उस क्वेश्चंस में कितने आंसर्स सही होते हैं, ये सभी पर डिपेंड होता है। सो, उसी को कहते हैं कि टाइम मैनेजमेंट। फ्रेंड्स, अगर टाइम मैनेजमेंट अगर अच्छा है तो सोचो कि एग्ज़ाम सही है, वरना टाइम मैनेजमेंट अगर गलत निकला तो आप कितना भी मेहनत कर लो, कितना भी हार्ड वर्क कर लो, कितना भी मशक्क़त कर लो, आपका एग्ज़ाम एक ना एक तरह से बेकार ही जाएगा। सो फ्रेंड्स, आपको सबसे important tips मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको पेपर पैटर्न बता दूँ। कुल मिलाकर 100 क्वेश्चंस होंगे, जिसमें से जनरल अवेयर मैथमेटिक्स 30 क्वेश्चंस रहेंगे, 30 मार्क्स रहेंगे। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग 30 क्वेश्चंस 30 मार्क्स, और जनरल अवेयरनेस 30 क्वेश्चन, सॉरी 40 क्वेश्चंस और 40, 40 प्रश्न और 40 मार्क्स। कुल मिलाकर 100 मार्क्स का पेपर रहेगा, 100 प्रश्न रहेंगे, tier 1 paper stage 1। और सिर्फ अब हमें उन 90 मिनट में, मतलब 90 मिनट्स में पेपर कंप्लीट करना होगा 100 क्वेश्चंस। सो फ्रेंड्स, उस 90 मिनट्स में मैक्स मिनिमम हमें 75 टू 80 मार्क्स लाने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। उसके लिए सबसे important tips बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स, टिप नंबर 1 ये है कि हमें always start exam with attempting general awareness questions first. मतलब एग्ज़ाम की शुरुआत हम किसी भी हाल में जनरल अवेयरनेस, मतलब सामान्य जागरूकता से अनुभाग से, मतलब अगर हिंदी में अगर मैं उस सब्जेक्ट की बात करूँ तो सामान्य जागरूकता जो सेक्शन है, अनुभाग है, दो जो तीसरा अनुभाग है, उस तीसरे सेक्शन से हमें एग्ज़ाम शुरू करनी चाहिए और उसमें के 40 क्वेश्चन सबसे पहले अटेम्प्ट करने चाहिए।
और डिफ़िकल्टी लेवल की अगर बात करूँ मैं सामान्य जागरूकता सेक्शन में, एग्ज़ाम में इजी लेवल के आसान स्तर पर 15 से 17 क्वेश्चंस आ जाएंगे। 40 प्रश्नों में से 15 से 17 प्रश्न इस लेवल के आ जाएंगे। फिर मध्यम स्तर के 20 क्वेश्चंस, फिर कठिन स्तर के 3 से 5 प्रश्न लग जाएंगे। और सामान्य जागरूकता को पूरा करने का आदर्श समय हमें होना चाहिए कि आइडियल टाइम 20 मिनट में ये पेपर कंप्लीट करनी चाहिए जो 40 मार्क्स का है। सो, क्योंकि इसमें कोई कैलकुलेशंस क्या कोई प्रॉब्लम्स करने की कोई ज़रूरत नहीं रहती है, सिर्फ मेमोरी पावर से हम करते हैं क्वेश्चंस को। सो 20 मिनट में ज़्यादा से ज़्यादा। और हम आसान और मध्य स्तर के प्रश्नों को देख लें तो सैंतीस, पैंतीस से सैंतीस क्वेश्चंस आसान से मध्यम स्तर के प्रश्न रहेंगे, जो अगर थोड़ा भी अच्छा से पढ़ ले तो इन क्वेश्चंस को बहुत आसानी से अटेम्प्ट कर सकते हैं। सो हम उस 20 मिनट में हम ये 35 से 37 क्वेश्चंस के प्रश्नों को अटेम्प्ट करनी चाहिए। फिर जैसे आप सामान्य जागरूकता जो सेक्शन 3 है, अनुभाग 3 है, उसको जैसे कंप्लीट करेंगे, फिर नेक्स्ट आपको सामान्य जागरूकता अनुभाग के ख़त्म होते ही आपको सामान्य बुद्धि एवं तर्क शक्ति अनुभाग के प्रश्न अटेम्प्ट करना चाहिए। मतलब जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के सेक्शन को आपको जाना ही है। सबसे पहले मैथमेटिक्स हरगिज़ आपको अटेम्प्ट नहीं करनी चाहिए। फर्स्ट आप सेक्शन 3 जनरल अवेयरनेस जो सामान्य जागरूकता के सेक्शन को आप अटेम्प्ट करना है, और फिर आपको section 2 general intelligence and reasoning जो कि सामान्य बुद्धि एवं तर्क शक्ति अनुभाग को अटेम्प्ट करना शुरू करनी चाहिए। और इसमें अगर, अगर डिफ़िकल्टी लेवल कठिनाई की स्तर की बात करूँ इस लेवल इन अनुभाग में, तो इजी लेवल के 10 से 12 क्वेश्चंस आपको आसानी से आ जाएंगे इसमें आसान स्तर के। और साथ ही साथ मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस की बात करूँ तो मध्यम स्तर के 12 से 15 प्रश्न आपको मिल जाएंगे। और डिफ़िकल्ट दो तीन से 5 क्वेश्चंस रहते हैं मुश्किल कठोर स्तर के, वो 3 से 5 प्रश्न मिल जाएंगे। सो इसका अगर आइडियल टाइम अगर कंप्लीट इस सेक्शन को कंप्लीट करने का आइडियल टाइम है 25 मिनट। आपको 25 मिनट में इसमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट करनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न। और आसान और मध्यम स्तम, मध्य स्तर, स्तर के प्रश्नों की बात करूँ तो 30 प्रश्नों में से 25 से 27 प्रश्न आसान और मध्य स्तर के प्रश्न मिलेंगे आपको। सो आप इसी के क्वेश्चंस को, आपको मुश्किल जो डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है उन्हें छोड़ देनी चाहिए। सबसे पहले इस 25 मिनट में आपको 25 से 27 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करनी चाहिए, ट्राई करनी चाहिए उसमें से। और आखिर में आपको मैथमेटिक्स जो गणित अनुभाग है उसे आपको अटेम्प्ट करनी चाहिए उस सेक्शन जो अनुभाग 1 है। After solving general awareness section and general intelligence section and reasoning section finally start to attempt mathematics. सामान्य जागरूकता अनुभाग और सामान्य बुद्धि और तर्क अनुभाग को हल करने के बाद ही अंत में गणित अनुभाग को हल करना शुरू करें। फाइनली लास्ट में आप मैथमेटिक्स को शुरू करें, ताकि अगर मैथमेटिक्स में अगर फर्स्ट ही आप टाइम लगा देंगे तो आपको पहले दो तीन क्वेश्चन आप जैसे ही अच्छे करने लग जाओगे तो आपका कुछ हद तक ओवर कॉन्फिडेंस बन सकता है और फिर में फिर बीच में ऐसे क्वेश्चंस भी आ जाएंगे आपको मैथमेटिक्स में कि बहुत डिफिकल्ट रहेंगे। सो आप उस ओवर कॉन्फिडेंस में क्या करेंगे कि आप उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट कर लोगे, जिसकी वजह से पूरे के पूरे सेक्शंस में गलत गलत कर बैठोगे और आपके हाथ से टाइम निकल जाएगा। इसलिए आप सबसे पहले जनरल अवेयरनेस, जो सामान्य सामाजिक जागरूकता और साथ ही साथ जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग सेकंड, और फिर बाद में गणित थर्ड अटेम्प्ट करनी चाहिए फाइनली। सो सेक्शन तीन, अनुभाग तीन सबसे पहले अटेम्प्ट करना चाहिए, अनुभाग दो बाद में अटेम्प्ट करनी चाहिए और अनुभाग एक लास्ट में अटेम्प्ट करना चाहिए आखिर में। Section three first, section two second, section one first third. गणित में अगर क्वेश्चन डिफिकल्टी प्रश्न कठिनाई स्तर देखूँ तो इजी लेवल नौ से ग्यारह प्रश्न हो जाएंगे आसान स्तर के, मॉडरेट चौदह से सोलह क्वेश्चन मध्यम स्तर के और डिफ़िकल्ट लेवल के तीन से सात क्वेश्चंस मुश्किल तीन से सात क्वेश्चंस आ जाएंगे। और गणित को पूरा करने का आदर्श समय पैंतीस मिनट आपको लगानी चाहिए, इसका आइडियल टाइम है। अब पैंतीस मिनट में आसान और मध्यम स्तर के प्रश्न को आप अटेम्प्ट करनी चाहिए, जो तेईस से सत्ताईस प्रश्न आपको पैंतीस मिनट में ज़्यादा से ज़्यादा अटेम्प्ट करने की कोशिश करनी चाहिए। फ्रेंड्स, ऐसे कर कर आप 80 से 85 प्लस मार्क्स ला सकते हो। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और साथ ही साथ मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए। मैं आपको फ्रीक्वेंटली आपको हर रोज़ या दो दिन एक बार आपको कोई ना कोई एग्ज़ाम के बारे में बताता रहूँगा और इसके रिलेटेड डिटेल्स आपको बताते रहूँगा। साथ ही साथ जॉब नोटिफिकेशंस और प्राइवेट जॉब्स के बारे में भी डिटेल्स देता रहूँगा। So subscribe my channel. Thank you.